समाजवादी पार्टी में घमासान लगातार बढ़ता जा रहा है। इन सब के बीच आज सपा प्रमुख मुलायम सिंह यादव ने सीएम अखिलेश यादव का फैसला पलट दिया है। उन्होंने साफ कर दिया है कि गायत्री प्रजापति को फिर खनन मंत्री बनाया जाएगा। उनके खिलाफ कार्रवाई रद्द कर दी गई है। आपको बता दें कि प्रजापति को अखिलेश ने मंत्री पद से हटा दिया था। ये मुलायम और शिवपाल दोनों के करीबी माने जाते हैं। साथ ही मुलायम ने कहा कि पार्टी में मतभेद नहीं है, हम सब साथ हैं, मेरे रहते पार्टी में फूट नहीं हो सकती, परिवार में कभी कभी मतभेद हो जाता है। पार्टी दफ्तर में कार्यकर्ताओं के बीच मुलायम सिंह यादव ने कहा कि अखिलेश मेरी बात कभी नहीं टालेंगे। वहीं मुलायम के बयान के तुरंत बाद ही अखिलेश यादव का बयान आया। अखिलेश ने कहा कि नेताजी का फैसला नहीं टालूंगा, यानी कहीं ना कहीं यहां अखिलेश नरम पड़ते दिखाई दे रहे हैं। इससे पहले मुलायम सिंह यादव ने आज शिवपाल यादव का यूपी अध्यक्ष पद से इस्तीफा नामंजूर कर दिया था। मुलायम सिंह यादव ने आज अखिलेश यादव से मुलाकात भी की थी। दोनों के बीच करीब आधे घंटे तक मुलाकात हुई। वहीं अखिलेश से पहले शिवपाल यादव के साथ भी मुलायम सिंह यादव ने मुलाकात की थी। एक तरफ जहां मान मनोबल का दौर जारी रहा, तो वहीं पार्टी में दो फाड़ की स्थिति भी देखने को मिली। शिवपाल यादव के मंत्री पद और अध्यक्ष पद से इस्तीफा देने के बाद से ही उनके समर्थक घर के बाहर जुट गए। इस दौरान समर्थकों ने शिवपाल यादव के पक्ष में जमकर नारेबाजी की और रामगोपाल यादव के खिलाफ नारे लगाए। आपको बता दें कि कल अखिलेश और शिवपाल यादव के बीच मुलाकात हुई थी, जिसके बाद शिवपाल यादव ने इस्तीफा दे दिया। सूत्रों के मुताबिक मुलायम सिंह यादव ने शिवपाल यादव से कहा था कि उनके जो अहम विभाग उनसे वापस लिए गए थे वो उनको लौटा दिए जाएंगे, लेकिन अखिलेश यादव ने मुलायम सिंह यादव की बात अनसुनी कर दी थी, जिसके बाद शिवपाल यादव ने ये कदम उठाया। यूपी चुनाव सिर पर है, ऐसे में परिवार में मचे सियासी घमासान की लड़ाई को शांत कराने के लिए मुलायम लगातार कोशिश कर रहे हैं, लेकिन पार्टी में जो कुछ भी चल रहा है उसे कहीं ना कहीं राजनीतिक पैंतरेबाजी की नजर से भी देखा जा रहा है। देखते रहिए DB Live.